साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel पर। साथियों एक बार फिर से स्वास्थ्य विभाग की बड़ी वैकेंसी निकल कर सामने आई है और यहाँ पर ऑल इंडिया कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं। आप किसी भी राज्य से हो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं और यहाँ पर पैरामेडिकल की पोस्ट शामिल की गई हैं। तो चलिए दोस्तों देख लेते हैं यहाँ पर कौन-कौन सी पोस्ट शामिल हैं, कितना यहाँ पर वेतन दिया जा रहा है। साथ ही हम देखेंगे कि इसकी एलिजिबिलिटी क्या है और आखिरी में हम बात करेंगे कि आप कैसे यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। सबसे पहले आप देखेंगे यहाँ पर टेक्निकल असिस्टेंट ENT की पोस्ट है, दो पोस्ट यहाँ पर शामिल की गई हैं। वेतन की बात करेंगे तो चालीस हज़ार सात सौ दस रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करेंगे यानी कि योग्यता आपके पास क्या होनी चाहिए, यहाँ पर लिखा है BSc degree in speech and hearing, मान्यता प्राप्त संस्थान से होना चाहिए and registered with rehabilitation council of India आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए। यदि आपके पास में डिजायरेबल में ये क्वालिफिकेशन है, एमएससी है इन स्पीच एंड हियरिंग से, तो भी आप आवेदन कर सकते हैं और कोई एक्सपीरियंस है तो आप लगा दें। एज लिमिट की बात करेंगे 18 से लेकर 40 साल तक के अभ्यर्थी यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। नेक्स्ट पोस्ट आप देखेंगे जूनियर फिजियोथेरेपिस्ट की, यहाँ पर तीन पोस्ट शामिल की गई हैं। यहाँ पर twelfth plus degree in physiotherapy मांगा गया है, आप आवेदन करेंगे। पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी। नेक्स्ट पोस्ट एमटीएस 145 पदों पर मल्टीटास्किंग स्टाफ की पोस्ट निकाली गई है। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करेंगे तो यहाँ पर मैट्रिक होना चाहिए मान्यता प्राप्त संस्थान से, और यदि आपके पास में संबंधित में एक्सपीरियंस है तो आप लगा दें। यदि आप फ्रेशर कैंडिडेट्स हैं तो भी आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। देख सकते हैं fresher can also be considered. अठारह हज़ार चार सौ छियासी रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी। नेक्स्ट पोस्ट यहाँ पर data entry operator DEO सौ पदों पर वैकेंसी निकाली गई है। बाईस हज़ार पाँच सौ सोलह आपको सैलरी मिलेगी। यहाँ पर मिनिमम ट्वेल्थ पास होना चाहिए, संबंधित पोस्ट से आपका डिग्री एंड डिप्लोमा होना चाहिए, कंप्यूटर का नॉलेज होना चाहिए और टाइपिंग स्पीड आपकी होनी चाहिए more than thirty five words per minute in English on computer में। नेक्स्ट हम देखेंगे पीसीएम की पोस्ट यहाँ पर दस पोस्ट निकाली गई है। यहाँ पर देखेंगे bachelor degree in lab science वाले कैंडिडेट्स यहाँ पर आवेदन करेंगे। एमएलटी यहाँ पर देखेंगे दोस्तों मेडिकल Lab Technician की आठ पोस्ट निकाली गई हैं। एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करेंगे तो bachelor degree in medical laboratory technologist, यहाँ पर medical laboratory science, physics, chemistry and biology, bio technology. तो यहाँ पर दोस्तों बैचलर डिग्री वाले यहाँ पर आवेदन करेंगे with two year of experience in the relevant field, यानी कि दो साल का रिलेवेंट फील्ड में आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए और बैचलर डिग्री होनी चाहिए इन मेडिकल लेबोरेटरी टेक्नोलॉजी में, तभी आप आवेदन कर सकते हैं। बीएमएलटी या फिर बीएससी एमएलटी दोनों आवेदन करेंगे, प्लस दो साल का एक्सपीरियंस। चौबीस हज़ार चार सौ चालीस पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी। नेक्स्ट यहाँ पर पीसीसी, यहाँ पर full time bachelor degree lab science वाले कैंडिडेट्स आवेदन करेंगे। नेक्स्ट पोस्ट Radiographer बत्तीस पोस्ट निकाली गई हैं। क्वालिफिकेशन देखेंगे तो बीएससी इन रेडियोग्राफी होना चाहिए, तभी आप आवेदन कर सकते हैं। डिप्लोमा कैंडिडेट्स यहाँ पर आवेदन नहीं करेंगे। चालीस हज़ार सात सौ दस रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी। अगला पोस्ट यहाँ पर लैब अटेंडेंट का तीन पोस्ट है। यहाँ पर ट्वेल्थ पास होना चाहिए, प्लस दो साल का यहाँ पर एक्सपीरियंस मांगा है एज ए लैब अटेंडेंट का।
बाईस हज़ार पाँच सौ सोलह आपको पर मंथ सैलरी मिलेगी। नेक्स्ट पोस्ट टेक्नोलॉजिस्ट ओटी, सैंतीस पदों पर ओटी टेक्नीशियन की पोस्ट निकाली गई है। यहाँ पर बीएससी वाले कैंडिडेट्स आवेदन करेंगे, BSc in anaesthesia and OT. यहाँ पर देख सकते हैं BSc OT technology, BSc anaesthesia technology मान्यता प्राप्त संस्थान से होना चाहिए। बाईस हज़ार पाँच सौ सोलह आपको सैलरी मिलने वाली है। जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर, हम आगे बढ़ चलते हैं। असिस्टेंट डाइटिशियन की आठ पोस्ट हैं। यहाँ पर एमएससी मांगा गया है, एमएससी फूड एंड न्यूट्रिशन से होना चाहिए, प्लस दो साल का यहाँ पर एक्सपीरियंस मांगा गया है और छब्बीस हज़ार आपको सैलरी मिलेगी। Phlebotomist की पोस्ट है, bachelor degree in medical laboratory technology होना चाहिए, प्लस यहाँ पर कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा है, लेकिन यहाँ पर डिप्लोमा वाले कैंडिडेट्स आवेदन नहीं कर सकते हैं। स्पष्ट लगा bachelor degree in medical laboratory technology या फिर मेडिकल लेबोरेटरी साइंस, ठीक है, तो physics, chemistry and biology and biotechnology मान्यता प्राप्त संस्थान से होना चाहिए। इक्कीस हज़ार नौ सौ सत्तर रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी। नेक्स्ट पोस्ट है ऑप्थेल्मिक टेक्नीशियन की पाँच पोस्ट है, बीएससी इन ऑप्थेल्मिक टेक्निक्स होना चाहिए, आप आवेदन कर सकते हैं। इकतीस हज़ार रुपये पर मंथ आपको सैलरी मिलेगी। नेक्स्ट आप देखेंगे pharmacist की पंद्रह पोस्ट, यहाँ पर डिप्लोमा वाले कैंडिडेट्स आवेदन करेंगे और यदि आपके पास डिजायरेबल में डिग्री है तो भी आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं, ठीक। और वेतन आपको चौबीस हज़ार चार सौ चालीस मिलने वाला है। दोस्तों ये पोस्ट निकाली गई हैं, यहाँ पर टोटल अठारह तरह की पोस्ट को शामिल किया गया है। अब हम बात करते हैं आपको आवेदन कैसे करना है। तो आपको दोस्तों ऑनलाइन आवेदन करना होगा। स्टेप बाय स्टेप में यहाँ पर आपको बताया गया कि कैसे आप आवेदन करेंगे। और एग्ज़ाम फीस की बात कर लेते हैं। जनरल के लिए आठ सौ पचासी रुपये है, ओबीसी के लिए सेम है और एस सी एस टी के लिए पाँच सौ इकतीस, एक्स सर्विसमैन के लिए आठ सौ पचासी, वुमेन कैंडिडेट्स के लिए आठ सौ पचासी एंड ई डब्ल्यू एस और पी एच कैंडिडेट्स के लिए पाँच सौ इकतीस। यदि आप एक्स्ट्रा पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको आठ सौ पचासी प्लस पाँच सौ नब्बे extra for every additional post applied करने के लिए आपको देना होगा, ठीक। ये आपकी एग्जाम फीस। और अब हम बात करते हैं कि ये जो वैकेंसी परमानेंट वैकेंसी है क्या या फिर कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस की है। यहाँ पर स्पष्ट देखेंगे दोस्तों, लिखा है applications are invited for empanelment of following man power purely on outsources basis for deployment in a central government hospital Delhi and NCR. दोस्तों यहाँ पर स्पष्ट लिखा है प्योरली ऑन आउटसोर्स बेसिस, इनकी आउटसोर्सेस बेसिस की ये जॉब रहने वाली है और ये परमानेंट जॉब नहीं है, लेकिन यहाँ पर ऑल इंडिया कैंडिडेट्स आवेदन कर सकते हैं। जॉब लोकेशन आपका दिल्ली एनसीआर रहने वाला है। वैकेंसी कहाँ से निकली है? Broadcast engineering consultant India limited इनकी BECIL के द्वारा निकाला गया है। और वैकेंसी एडवर्टाइजमेंट की बात करेंगे तो चार सौ उनसठ है, फोर फाइव नाइन ये आपका विज्ञापन क्रमांक है, ठीक है। और आवेदन की जो लास्ट डेट है उन्नीस जून दो हज़ार चौबीस आवेदन की लास्ट है, यहाँ पर देखेंगे।
19 जून 2024 तक आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि आप इन पदों पर ऑनलाइन आवेदन कैसे करते हैं, एप्लीकेशन लिंक कहाँ से मिलेगी। तो आपको सिंपली इसी पीडीएफ के नीचे आना है। यहाँ पर देखेंगे B E C I L registration portal how to apply, और ये नीचे वाला सेकंड वाला जो लिंक है आपको इस पर क्लिक करना है B E C I registration पर, और यहाँ से आप सीधे इसके एप्लीकेशन विंडो पर आ जाएंगे और न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके आप अपने फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यदि आपने पहले कभी बी ई सी I L का फॉर्म फिल किया तो आप इस सेकंड ऑप्शन पर जाकर अपने फॉर्म को फिल कर सकते हैं। दोस्तों अब हम बात करते हैं कि आपका सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहेगा। सबसे पहले आपको ऑनलाइन आवेदन करना है और आपकी एलिजिबिलिटी में, क्वालिफिकेशन में जो भी डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं, जो भी सर्टिफिकेशन मांगा गया है, वो सभी आपको सबमिट करना है। इसके बाद में आपका जो आवेदन फिल किया गया है उसको वेरीफाई किया जाएगा और वहाँ से एक शॉर्ट लिस्ट तैयार की जाएगी। इसके बाद शॉर्ट लिस्ट आपको बताया जाएगा, आपको मैसेज के माध्यम से, ईमेल के माध्यम से आपको इन्फॉर्म किया जाएगा और फिर आपको स्किल टेस्ट, इंटरव्यू या फिर इंटरेक्शन जो भी हो आपको उसके लिए बुलाया जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हैं इस पर लिखा ओनली शॉर्ट लिस्टेड कैंडिडेट्स। ठीक है, तो यहाँ पर आपको पहले अपना फॉर्म ऑनलाइन फिल करना है, इसके बाद में शॉर्ट लिस्ट कैंडिडेट्स को यहाँ पर इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। ठीक है, और ये अपडेट और मिलते हैं अगले वीडियो में अगले इन्फॉर्मेशन के साथ। Thank you for watching.